विधायक ने सिव सागर मोरगाओं में किया सामुदाइक भवन निर्मान के लिए भूमी पूजन रोतास के सिप सागर प्रखर्णन तर्गत मोर गाओं में विधायक ललन पास्वान के द्वारा गुरुवार को भवन निर्मान को लेकर भूमी पूजन वो सिलम न्यास किया गया सामुदाइक भवन के निर्मान पर करीब पांच लाग की लागत आएगी सामुदाइक भवन के निर्मान हो जाने के बाद वहां के ग्रामीनों को कई कारियों को करने में सहुलियत होगी साथ ही उन्हें अब मत्दान के लिए दूर नहीं जाना पड़ेगा इस अफसर पर विधायक पास्वान ने कहा कि ग्रामीनों की मांग पर मोर गाओं में सामुदाइक भवन निर्मान के लिए सिलन्यास किया गया है इस पर करीब पांच लागत आएगी समवेदत को सामुदाइक भवन निर्मान के दौरान उन्वत्ता बनाये रखने वो गरबरी करने पर कारवाई करने की छेतामनी दी गई है विधित होग की मोर गाओं में जिस भूमी पर सामुदाइक भवन के लिए भूमी पूजन किया गया है वहाँ पर कुछ दिन पहले माननिय उच नियालाई के निर्देश पर अतिक्रमन हटाया गया था स्थाल पर एक बाटवेर से समुदाइक भवन का निर्मान कारे प्रारम होने जा रहा है देखना यह होगा कि इस पर इस निर्मान कारे को लेकर लोगों की क्या प्रस्थिक्रिया रहती है